StockBiz में आपका स्वागत है Mahindra इन Mahindra Finance के quarter 4 के number आ चुग है तो चलिए देखते हैं कैसे हैं quarter 4 के number साथ मैं stock के analysis पर करेंगे level target पर देखने वाले तो वीडियो केने तेका बिल्कुल बने रहे total income की बात करें इस बार तो निकल के आई है 2897 क्रोड जो पिसले सल इसी quarter में थी 3038 क्रोड तो यहाँ पर कह सकते हैं 4% के आपको गिरावट देखने को मिल रही है इसके total income में पिसले quarter से बात करें पिसले quarter में थी 2985 क्रोड तो वहाँ से भी 3% घट चुका है इसके total income है आप यहाँ पर बात करें इसके total income में थी जो पिसले सल इसी quarter में थी 2895 क्रोड तो देख सकते हूँ जो इसके इसके इंटरस्ट इंकम है यही पर गिरावट आई पिसले quarter से देखूगे तो वहाँ पिसले quarter से भी गिर है इसके जो interest income है अगर बात कर लिए इसके खर्चों की जो total expenses है इसके निकल के आई है इस बर 2035 क्रोड जो पिसले सल इसी quarter में थी 2796 क्रोड तो total जो income में वो घटी है बट expenses भी उससे जाधा घटे है जो total income घटी थी 4% से और जो इसकी total expenses घटे वो 27% से घटे है तो यह काफे अच्छी चीज है घटे किसले क्योंकि देख सकते इंपेर्मेंट है जो इनने provisioning वगरे किये वो यहाँ से कम हो गई इस बर उसकी वज़े से इतने जाधा आपको घटे देख रहे है मगर हम पिछले quarter से बात करें पिछले quarter में था 1662 क्रोड के वहाँ से बढ़ चुके है expenses जो पिछले quarter से करें को compare करें तो 3% से revenue हटा है बड cost 22% से बढ़ चुका है तो यहाँ पर थोड़ी सी negative चीज हो जाती है तो हम अपर operating profit के बात कर ले जो net profits तो अलग रहता है यहाँ पर निकलके है 868 क्रोड जो पिछले साल इसी quarter में था 241 क्रोड तो यहाँ से आपको अच्छा कासा jump देखने को मिल रहा है 258% का jump आपको देखने को मिल रहा है पिछले quarter साल के compare करें तो पिछले quarter में थे 3923 क्रोड तो वहाँ से जरूर 35% से आपको कटाओती देखने को मिल रही है net profit के बात के तो net profit निकलके है 628 क्रोड जो पिछले सल इसी quarter में था 218 क्रोड तो वहाँ से जरूर 188% के आपको बढ़ा देखने को मिल रही है पिछले quarter से बात करें पिछले quarter में थे 992 क्रोड तो वहाँ से जरूर 37% के आपको कटाओती देखने को मिल रही है तो year on year basis पे तो काफी अच्छे नतीजे हैं वर quarter on quarter basis पे आपको यहाँ पर काफी ज़्यादा कमसुर देखने को मिल रही है फिर भी कह सकते है कि जो result है थोड़ा सा positive side में इसलिए है क्योंकि यहाँ पर जो देख सकते हैं loan disbursement है 9202 क्रोड है यहाँ पर 54% बढ़ा है और quarter on quarter basis पे 15% बढ़के है जो यह काफी अच्छी चीजे है यहाँ पर साथ में इसके asset quality की बात करें तो यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा सुधार आया है जो पिछले quarter में था 11.3 जो है gross stage 3 जो asset quality यहाँ नापा जाता है जितने भी NBFC होती है उसके लिए जो घटके हो चुका है 7.7 तो घटता है जो जादा बैटा रहे था आप देख सकते हो काफी ज़्यादा घटके आया है और इसके जो provisioning coverage ratio है वह भी बढ़ा है इस बार 58% हो चुका है जो 57 था पिछले quarter तक तो यहाँ पर कहा सकते है जो result है थोड़ा से ज़रूर positive side पर है तो खुम देख सकते हों Bollinger Band की बात करें यहां पर तो सैड के आपर hand के आचह पास चाहर आति कर रहा है तो यहां पर देख सकते है यहां पर यहां परWW काया सकते है यहां पर पर यहां फ्छांट से Uzum говорить uh उपर ही काफी ज़्यादा अब यहां पर इसमें जो नेगेटिव डाइवर्जिन वो नहीं बना है तो स्थेम यहां पर भी काफी मजबूत है यहां पर आप देख सकती हो कि अच्छा कासा दोड़ा था आपको देखने को मिल रहा है नहीं कि अभी भी यह फॉलिंग चैनल में तो हो सकते हैं कि यहां तक यह जाए कुछ यहां से फिर यह यहां से वापस आ जाए तो देखना पड़ेगा अगर इसने यह ले लाइन ब्रेक कर दी यहां पर तो जुरूर यहां पर काफी बड़ा है कि नहीं क्योंकि यहां पर देख सकते हो फॉलिंग चैनल में लॉंग टेम के ट्रेंड पर आपको देखने को मिल रही वन डे का चार्ट है तो चलिए ठीक है अगर आपके पास यह स्टॉक है या इसका लेने का सोच रहे हो कुछ भी इसके रिकार्डिंग डाउट है तो आप दूरू कमेंट्स में पूछ सकते हो वीडियो चलकते वीडियो को आप लाइक किजिएगा शेर किजिएगा चैनल को सब्सक्काइब करना बिल्कु ना भूले है आप